कोरोना के चलते देश में लॉकडाउन जारी है चार मई से देश में तीसरे चरण के लॉकडाउन के साथ ही आम जरनता को कई प्रकार की छूट भी दी गई है लेकिन कोरोना युद्धाओं में पहली पंक्ती में सेवा दे रहे चिकित्सकर्मी अभी भी जी जान से अपनी सेवा देने में जुटे है भारत सरकार एवम राजिस्तान सरकार भी अपने देश वासियों को बचाने के लिए पूर्ण प्रियास कर रही है इसी बीच विनोद कुमार मीना समीदा फार्मसस्ट के पदपर सवाई मान सिंग चिकित्साली जैपूर में कारेरत है जो कि पिछले दो महिने से लगातार आइसोलेशन डिपार्टमेंट एवम कोरोना नियंतरण का अक्षित चरक भवन इवम सवाई मान सिंग चिकित्साली की में बिल्डिंग में स्थेद मुख्य मंतरी नेशुल के दवावितरन केंदर पर कोरोना वालियर्स बन कर लगातार अपनी सेवाई दे रही है ये पिछले दो महिने से अपने गाउं कुवा गाउं तेहसिल बामनवास जिलासवाई माधुपूर में अपने माता पिता एवम भाई के दो छोटे बच्चो नमन हिजल से मिलने भी नहीं गई है विनोद के पास अपने माता पिता का फोन आता है कि तुम घर कब आओगे तो इनका सिर्फ एक ही जवाब रहता है कि जब तक देश कोरोना मुक्त नहीं हो जाता